तो गाइस देख सकते हैं आज हम न्यू पतंग उड़ाने जा रहे हैं यहाँ पर, और कितना बढ़िया कॉम्बिनेशन है ब्लू और येलो कलर की पतंग को, और प्रेम भरा इसको उड़ा रहे हैं। संडे का दिन है, एंजॉय कर रहे हैं सभी संडे को, और पतंगे भी काफी ज्यादा मात्रा में उड़ती हुई आपको नजर आ रही हैं यहाँ पर। चलिए सबसे पहले तो हम इस पतंग को उड़ा लेते हैं, भदा लेते हैं। और मैंने पहले भी बताया जो बड़ी पतंग होती है उसका ये बेनिफिट होता है भाई, आप ना ढील दे के एक जगह अटका लो उस पतंग को, ताकि डोर बिल्कुल स्ट्रेट हो जाए और खसी रहे। तो जितनी भी पतंगे आपकी खींच मारेंगी, ढील देंगी, वो आमतौर पर जाएंगी। जो भी पतंग खींच मारेगी ना आपकी पतंग का, तो वो आमतौर पर लगती चली जाएगी, क्योंकि आपकी पतंग एक तो भारी पतंग है, ऊपर से आपकी डोर भी पूरी टाइट हो चुकी है। अब देखिए यहाँ पर हमने पतंग उड़ाई है, ये देखिए यहाँ पर गुलाबी से कलर की एकदम आ चुकी है पतंग। ये देखिए ये, ये रख दिया इनने, ये देखिए। पर निकाल लेंगे हम इस पतंग से, क्योंकि हम पहले ना हवा में लगाएंगे पतंग को और फिर बढ़िया तरीके से आगे पेंच लेंगे। और ये देखिए गुलाबी पतंग पूरी घुमा रही है भाई, थोड़ी सी पतंग उठे जब भी या तो खींच मार दे या फिर ढील दे दे। अब ये देखो लग गए पेंच हमारे गुलाबी पतंग से, ये ढीले चल रही हैं, गई बोले। और यहाँ पर कितने आसानी से काट दी, क्योंकि हमारी भारी पतंग है ना, तो भारी पतंग का यही बेनिफिट है जो अभी मैं आपको बता रहा था भाई। डोर एकदम टाइट हो जाएगी तो कोई भी ढील देगा, ढील के जैसे कोई ढील दे रहा तो हमने भी साथ में ढील दी। हाँ अगर कोई खींच मारता हमारा तो हमें कोई वो नहीं था, क्योंकि खींच मारता हमें सिर्फ टाइट करके रखनी और वो खींच लगती कट जाती उसकी पतंग, फिर हमें इतनी ढील देने की जरूरत नहीं पड़ती। चलिए पहले मैं बता लेता हूँ इस पतंग को आगे की तरफ। चलो भाई आगे की तरफ। और देखिए कितना बढ़िया मौसम हो रहा है यहाँ पर, और पतंगें भी कितनी ज़्यादा उड़ती हुई नजर आ रही हैं। हालांकि उम्मीद नहीं थी भाई इतनी पतंगें कोई उड़ाएगा, लेकिन फिर भी बहुत अच्छा मौसम हो रहा है और काफ़ी ज़्यादा पतंगें उड़ती हुई नज़र आ रही हैं यहाँ पर। देखिए देखो भाई साहब कट के जा रही है, क्या लग रही है पतंग कट के। अब ये पतंग है, इसी से शायद लेते। चलो पेच अगर ये आई तो ये हरी सी पतंग घूम रही है, आपको भी दिख रही होगी। ये देखिए यहाँ पर, और एक पतंग आगे भी आ गई। ओ my God, रख दी उनने तो बच गया, साइड से निकल गई पतंग। दे ढी अच्छा पेच में अट गई किसी की डोर, तो भाई ढीले चल रही हैं अभी यहाँ पर। शायद किसी के ना डोर में आ चुकी है पतंग हमारी, और ढीले चल रही हैं अभी यहाँ पर। ये नहीं पता लग रहा किसकी डोर में यहाँ पर आई हुई है, बस चल रही हैं ढीले। शायद मेरे ख्याल से ऊपर वाले की है ये। देखिए कहाँ पर चली गई अब तुम्हारी ढीले दे दे के पतंग बधाई जा रहे हैं, बधाई जा रहे हैं, बधाई जा रहे हैं। जो भी बस बीच में पतंग आई चाहिए उसको लगती काटने। देखिए जूम करके दिखाता हूँ मैं आपको। और ये देखिए क्या, और गाइस बिल्कुल टाइट हो चुके इस टाइम डोर। ओ ले एक और बोले होगी तो। ये देखिए यहाँ पर एक और पतंग पेच लेने के लिए आ रही है हमसे, शायद खींच मारेगी यहाँ पर। नीचे से लगा दिए इसने पेंच यहाँ, और एक और बीच में आ गई भाई, ल डोर के बीच में आ गई पतंग ये तो कोई।
ये लटक गई हमारी डोर के ऊपर गई, हा हा। <laughs> तो ये बेनिफिट है गाइस, एक और ऊपर वाली भी। तो ये देखो ये बेनिफिट है यहाँ पर भाई, ज़्यादा भारी पतंग उड़ाने का ये फ़ायदा मिलता है आपको। एक बार भद गई आपकी पतंग, अब चांस बहुत कम है हमारी पतंग कटने के यहाँ पर, क्योंकि एक तो डोर टाइट हो चुकी है, पतंग भी काफ़ी दूर जा चुकी है। अब सिर्फ मान ले कोई ढील से पेंच लेगा तो, या फिर कोई खींच मारेगा तो बड़ा तकड़ा खींच मारना पड़ेगा उसको, तब जाके हमारी पतंग काट पाएगा। वैसे अब हमारी पतंग नहीं कटेगी यहाँ पर। देखिए कितनी बढ़िया लग रही है, एक जगह अटका के पतंग अभी भी ढीले दे रहे हैं हम, थोड़ी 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 आगे की तरफ हम बढ़ाई जा रहे हैं। और ये एक और पतंग गई लगती, देखा ये बेनिफिट है यहाँ पर। और मैंने बोला था जैसे खींच अब कोई भी मारेगा ना तो खींच मार के तो काटना बहुत ही मुश्किल है, मतलब पाँच या चार परसेंट चांस होंगे भाई कोई काट सके। हाँ ढील दे के जरूर काट सकते हैं, यहाँ पर खींच मार के काटने का चांस बड़ा कम हो जाएगा अब यहाँ पर, क्योंकि भारी हो गया और ऊपर से जो भी खींच मार रहा है वो हल्की पतंग से खींच मार रहा है और उसको पूरा तेज खींच मारना पड़ेगा ताकि हमारी पतंग आसानी से वो काट पाए यहाँ पर। देखिए अब हमने आगे बढ़ा लिया, हम ट्राई करते हैं अब कोई और पतंग के। देखे आपको दिख रही होगी एक और पतंग ऊपर घूम रही है ब्लैक से कलर की, अब एक और आई साइड से ब्लू कलर की, और उसने तो ऊपर लपेट दी उसकी पतंग को। यहाँ पर ऊपर ऊपर हो गए उनके तो पेच, हमारी पतंग तो आगे चली गई। देखिए छोटी सी दिख रही है, बिल्कुल छोटी सी मामूली सी अभी यहाँ पर। ये देखिए पतंग कट के गई और देखो डोरों में फंस गई थी डोरें आधी तो यार हमारी पतंग ऐसी कट गई है, क्योंकि जो भी पतंग पीछे से कट के आ रही थी ना, हमारे डोरों में डोर उलझी जा रही है और कटी जा रही है। बसंत पे हमारे साथ बहुत हुआ था ऐसा खेल यार। और उसके बाद जब बसंत से नेक्स्ट संडे को हमने उड़ाई थी तब भी ऐसा खेल हुआ था। और आज देख लो, आज भी ऐसा लग रहा है भाई हाँ अभी तो बसंत गई ही नहीं है, आज भी बसंत का माहौल बना हुआ है। और देखिए कितनी बढ़िया यहाँ पर पतंगें उड़ रही हैं। चलो अगला पेंच इसमें देखते हैं यहाँ पर क्या रहेगा। देखिए ये तो काट दी अभी प्रेम भाई। देखिए गाइस डोर देखिए कितनी टाइट हो चुकी है हमारी एक ही जगह वहाँ पर पतंग में। <laughs> देखा ये मज़ा आ जाता है ऐसी ऐसी यार, भारी सी पतंग कर दो और नज़ारा आ जाता है पतंग का। ये देखो एक और आई पतंग खींच मारेगी, ढील देगी, अटका लिया हमने भी बीच में। <laughs> ये येलो डोरों में यहाँ पर, ओह निकाल गया आगे आगे, अब डोरों में आगे आगे उलझ गई उलझ गई उलझ गई। देते हैं ढील, देते हैं ढील, देते हैं यहाँ पर और देखते हैं क्या रहेगा। ढील देते हैं ढील देते हैं, अभी नहीं गई भाई, अभी तो बीच में ही अटकी पड़ी है। जाने दो जाने दो, ढील जाने दो यार, कन्ने से अटक गए इसके तो पतंग के हमारे डोरों के बीच में निकाल के ले गया भाई पेंच। चलो कोई बात नहीं, दूसरी पतंग आ गई आगे से। ये खींच मारने के ट्राई कर रहा है ये तो। देखिए जूम करता हूँ, खुद फोकस होने तो ये देखिए दोनों साइड से पतंगों ने घेर लिया मैं तो, एक इधर है एक इधर है यहाँ पर। यार देख कितना खुश हो रहा है। <laughs> परवीन जी घूम रहे हैं और साइड से भी उड़ा रहे हैं पतंगबाजी आज तो। ओ अरे यार ये बीच में ना उड़ा दे हमारी पतंग के बस। ये देखिए इन्होंने पतंग उड़ा ली भाई पड़ोसियों ने, बड़े वाली पतंग। अब ये बीच में डोर में ना अड़का दे हमारी, आना हमारी तो डोरों पे जाएगी पतंग, क्योंकि जो भारी पतंग है ना मैंने बोला बस वो चांस है वो काट सकती है। जैसे ये भारी पतंग उन्होंने उड़ा रही, अगर आई हमारी डोरों के बीच में तो, तो हमारे तो भाई पतंग गई समझो। अभी तो ये भी, भी हवा में नहीं लगी इनकी, और हम कोशिश कर रहे हैं इनसे ऊपर ऊपर रखें अपनी पतंग को। तो गाइस कट गई फाइनली, या अब गई हमारी पतंग जाके। यार आगे से ये नहीं पता लगा कौन सी पतंग ने बीच में पेच ला दिए। अब ये इनकी बड़ी पतंग ने पेच लगाए है या फिर आगे जो चार पांच पतंगे उड़ रही थी उन्होंने पेच लगाए, कुछ पता ही नहीं लगा। अब तो सिर्फ डोरी खींच सकते हैं हम या लपेट सकते हैं और कुछ नहीं। और देखो बड़ी पतंग भी गई उनकी तो।